Good morning, मैं doctor Anuja Porwal, Fortis Hospital Noida में किडनी और किडनी ट्रांसप्लांट स्पेशलिस्ट हूँ। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस या Covid19 नाम की बीमारी पूरी दुनिया में फैल चुकी है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इसे पैंडेमिक डिक्लेयर किया है। इंडिया में भी इसके केसेस बहुत ही रैपिडली बढ़ रहे हैं और India nowadays it is one of the most affected countries from this virus. आज हम आपको कोरोना वायरस या Covid19 बीमारी की डिजीज से किडनी के पेशेंट अपना ध्यान कैसे रखें इसके बारे में बताएंगे। ये जैसा कि आप जानते हैं कि किडनी के पेशेंट्स ज़्यादातर एल्डरली होते हैं, मोर देन 60 या more than 65 years of age. उन पेशेंट्स में शरीर में और सारी बीमारियां जैसे diabetes, hypertension, high heart disease और बहुत सारी और बीमारियां जिन्हें हम मल्टीपल कोमॉर्बिडिटीज कहते हैं वो भी प्रेजेंट होती हैं। प्लस इन पेशेंट्स की बीमारी से लड़ने की क्षमता, जिसे हम इम्यूनिटी कहते हैं, अन्य पेशेंट्स या जनरल पॉपुलेशन के कंपैरिजन में बहुत कम होती है। इन सारे फैक्टर्स की वजह से ये पेशेंट्स किसी भी इन्फेक्शन और कोरोना वायरस इन्फेक्शन के लिए भी ज्यादा ससेप्टेबल या ज्यादा प्रोन होते हैं। अब इस बीमारी से बचने के लिए जो भी टिप्स या जो भी प्रिकॉशंस आपको न्यूज चैनल या सोशल मीडिया या गवर्नमेंट एडवाइजरी के थ्रू बताए जा रहे हैं, उन सारे प्रिकॉशंस को किडनी और Dialysis के पेशेंट्स को, ट्रांसप्लांट के पेशेंट्स को और भी स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। इस वायरस का spread person to person contact के थ्रू होता है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस वायरस के स्प्रेड को रोकने के लिए जरूरी है सोशल डिस्टेंसिंग। जब तक जरूरी ना हो अपने घर से बाहर ना निकलें। अगर किसी से मिलना भी पड़ता है तो मिलते समय कम से कम दो लोगों के बीच में 6 मीटर या 2 फीट का डिस्टेंस मेंटेन करने की कोशिश करें। किसी भी पेशेंट जिसको फ्लू लाइक सिम्टम्स हैं या कोई भी अन्य व्यक्ति जिसके आप संपर्क में आते हैं, आपको पता लगता है उसको फ्लू लाइक सिम्टम्स है, उससे अपने को डिस्टेंस करें। या आपको खुद अगर ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं तो हॉस्पिटल या डॉक्टर से संपर्क करें और उनकी एडवाइस को फॉलो करें। आप अपने हाथों को frequently hand hygiene and face mask का प्रयोग, ये बाकी के दो स्टेप्स हैं जिससे हम इस बीमारी से दूर रह सकते हैं। अपने हाथों को बार बार साबुन से या फिर अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर से वॉश करें, स्पेशली आफ्टर स्नीजिंग, खाने के बाद, ब्लोइंग your nose या ऐसी सर्फेसेस टच करें जो फ्रिक्वेंटली कांटेक्ट होती हैं, जैसे डोर हैंडल्स हैं, टेबल टॉप्स हैं, डेस्कटॉप्स हैं, फोन है। इन सारी चीजों को छूने के बाद अपने हाथों को दोबारा से हैंड सैनिटाइजर से सैनिटाइज करें। अल्कोहल या अल्कोहल बेस्ड हैंड रब जिसमें 60 to 70% alcohol है उसे क्लीन करें या सोप एंड वाटर से क्लीन करें। जब भी घर से बाहर निकले हमेशा फेस मास्क का प्रयोग करें। हॉस्पिटल आने से पहले, हॉस्पिटल या मार्केट का कोई काम करने से पहले हमेशा फेस मास्क को लगा के रखें।
ये सारे प्रिकॉशन सारे Dialysis, किडनी और ट्रांसप्लांट पेशेंट्स को स्ट्रिक्टली फॉलो करने हैं। प्लस Dialysis के जो पेशेंट्स हैं वो अपना ट्रीटमेंट, अपना Dialysis का शेड्यूल बिल्कुल मिस नहीं करें, क्योंकि Dialysis मिस होने के बाद जो सिम्टम्स आते हैं वो कई बार कंफ्यूजिंग सिम्टम्स होते हैं और कोरोना वायरस से कंफ्यूज किए जा सकते हैं। ऐसे सभी पेशेंट्स Dialysis अपना रेगुलर शेड्यूल पर हॉस्पिटल में आए, घर से निकलने से पहले फेस मास्क लगाएं। अगर उन्हें कोई फ्लू जैसे सिम्टम्स हैं तो अपनी Dialysis यूनिट को टेलीफोन पे ही इन्फॉर्म करें। यूनिट में आने पर हाथों को सैनिटाइज करें, यूनिट में खाना पीना अवॉइड करें, अपने साथ अटेंडेंट्स को लाना भी अवॉइड करें। अगर एल्डरली पेशेंट हैं जो अकेले नहीं आ सकते हैं, ऐसे पेशेंट्स के साथ कोशिश करके एक अटेंडेंट आए और वो अटेंडेंट प्रिफरेबली अपनी गाड़ी में वेट करें या Dialysis यूनिट के से कहीं दूर वेट करें। Dialysis unit and waiting areas में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। ट्रांसप्लांट के पेशेंट्स की इम्यूनिटी और भी कम होती है क्योंकि उन्हें एंटी रिजेक्शन मेडिकेशन चल रही होती है, जिन्हें इम्यूनोसप्रेशन कहते हैं। ऐसे पेशेंट्स को अपने शेड्यूल और अपनी दवाओं को इस एक्सटेंडेड लॉकडाउन या ये जो बीमारी और इन सब के फियर से अपनी मेडिकेशंस को बिल्कुल भी नहीं रोकना है। अपनी रेगुलर मेडिकेशंस को लेते रहना है और रेगुलर अपने फॉलो अप के लिए अपने डॉक्टर के संपर्क में रहना है। हमारे यहाँ Fortis Hospital Noida ने आपको आपके घर बैठे कंसल्टेशन प्रोवाइड करने के लिए एक टेली कंसल्टेशन या वीडियो कंसल्टेशन की सुविधा स्टार्ट की है, जिसमें आप घर बैठ के अपने फिजिशियन, अपने Nephrologist के कांटेक्ट में रह सकते हैं और अपनी दवाइयों को लगातार रिन्यू एंड ऑप्टिमाइज करवा सकते हैं। आपको हमारे सारे वेबसाइट पे और हेल्पलाइन नंबर्स पे इस सुविधा के बारे में इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। आपको जब भी जरूरत है संपर्क करें। लेकिन सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि अगर किसी भी किडनी के पेशेंट या ट्रांसप्लांट के पेशेंट या कोई Dialysis पेशेंट, उनको अगर कोई भी परेशानी है जो उन्हें ज्यादा उनके सिम्टम को खराब कर रही है, तो उन्हें हॉस्पिटल आने में हेजिटेट नहीं करना है, उन्हें अपने ट्रीटमेंट को डिले नहीं करना है। सिंपली कि हमें कहीं इस भय की वजह से कि हमें कोरोना वायरस इन्फेक्शन हो जाएगा हॉस्पिटल में आने पर, अपना हम ट्रीटमेंट डिले करते जा रहे हैं एंड फाइनली उन्हें उनकी बीमारी और सिवियर हो सकती है इस डिले की वजह से। आपको ऐसे केसेस में तुरंत अपने हॉस्पिटल या डॉक्टर को संपर्क करें। हमने Fortis Hospital Noida में हमारे यहाँ 100% स्क्रीनिंग होती है सारे पेशेंट्स, विजिटर्स और स्टाफ की। हमारे यहाँ फ्लू लाइक सिम्टम वाले पेशेंट्स को गेट पे ही सेग्रीगेट करते हैं। फ्लू क्लिनिक बनाया हुआ है जहां पर उन पेशेंट्स की जांच होती है और उसके बाद उन्हें प्रॉपर स्क्रीनिंग के बाद मेन बिल्डिंग में प्रवेश मिलता है। हमारे यहाँ पॉजिटिव पेशेंट रखने के लिए हमारी एक कंप्लीट बिल्डिंग है Are block या कंप्लीट बिल्डिंग है जहां पर पॉजिटिव पेशेंट्स हम लोग रखते हैं और जो नॉर्मल पेशेंट या नॉन इन्फेक्टेड पेशेंट्स हैं वो नॉन कोविड एरिया में रखे जाते हैं। पूरे हॉस्पिटल में आप देख सकते हैं, चाहे बिलिंग काउंटर हो या ओपीडी वेटिंग एरियाज हो, सब में सोशल डिस्टेंसिंग और हैंड हाइजीन को स्ट्रिक्टली फॉलो किया है। प्लस हमारा स्टाफ, डॉक्टर्स, कंप्लीट पैरामेडिक्स, सब कोई इस सारे 100% प्रिकॉशंस के साथ पेशेंट केयर में इन्वॉल्व होते हैं। मेरा मैसेज आप लोगों के लिए यही है, इस बीमारी से आप पैनिक नहीं करें। अगर आप सारे प्रिकॉशंस का स्ट्रिक्टली फॉलो करेंगे, अपने सिम्टम खराब होने पर या परेशानी होने पर अपने डॉक्टर को संपर्क करेंगे एंड हॉस्पिटल आने से हेजिटेट नहीं करेंगे, तो हम सब मिलकर ना तो इस बीमारी को हरा पाएंगे बल्कि we will come out as a winner. Thank you.